नमस्कार साथियों, आप सबका पुनः स्वागत है SHRADDHA ASTRO JYOTISH में। आज हम लोग कवर करने वाले हैं वृश्चिक लग्न की कुंडली में यदि शनि प्रथम भाव में बैठे हैं तो क्या फल है। हम ये भी कह सकते हैं वृश्चिक लग्न की कुंडली में वृश्चिक राशि का शनि किस प्रकार का फल देता है। इससे पहले हम लोग सूर्य से लेकर शुक्र तक की कंप्लीट वीडियो रिकॉर्डिंग चैनल पर अपलोड कर चुके हैं। कोई भी व्यक्ति भृगु सरल पद्धति को आधार बनाकर ज्योतिष को सीखना चाहता है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकता है। हम जल्दी ही सूर्य से लेकर राहु केतु यानी बाकी बचे हुए प्लैनेट की भी अपलोडिंग जल्दी ही करने वाले हैं। आप बेल आइकन दबाएंगे तो आपको जितने भी अपलोडेशन टाइमली हो रहे हैं वो सा, सारे आपको टाइमली मिलते रहेंगे। मेरा नाम है SANAT KUMAR VAJPAYEE। 15 सालों का अनुभव मुझे साइंस एंड astrology में। हमारे बारे में और अधिक जानकारी के लिए आप सिंपली गूगल कर सकते हैं, सनत वाजपेयी लिखिए, आपको हमारे बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। या हमारा चैनल पर भी आपको हमारा फेसबुक का ग्रुप और हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की क्लास का। प्रथम भाव वृश्चिक राशि और शनि बैठे हैं। याद रखिएगा, वृश्चिक, जब मैं कहता हूँ वृश्चिक लग्न या वृश्चिक राशि, जब कोई प्रथम भाव में नंबर पड़ता है वो उसके आ, हर तरह से सबसे ज़्यादा जो जीवन में रिस्पॉन्सिबल नंबर है वो यही नंबर कहा जाएगा। क्लियर हो गया? उसके आ, सोचने का नज़रिया क्या है, उसका बॉडी स्ट्रक्चर क्या है, हम लग्न और राशि देखकर काफ़ी हद तक अनुमान लगा सकते हैं कि इसको सोचने का तरीका क्या है। अब रहती तो 12 की 12 राशियां सदैव व्यक्ति के जीवन में है। कोई भी जातक उसके जीवन में ऐसा नहीं कि वृश्चिक राशि नहीं होगी, लेकिन वृश्चिक राशि जब प्रथम भाव में आ जाती है तो यही बन जाता है लग्न। क्लियर हो गया? तो याद रखिएगा, ये लग्न हम कई दफ़ा जीवन की जब बात करते हैं, यानी हमने किसी के जीवन को देखा है, समझा है, वो हम इस लग्न से देखते हैं। यानी जब किसी व्यक्ति का जन्म हो रहा था उस समय पूर्व दिशा में कौन से लग्न उदय हो रहा था, उससे हम लग्न तय करते हैं। लेकिन अगर चंद्रमा से देखना हो तो चंद्रमा क्या बताता है? चंद्रमा हमारे सोच के नज़रिए को बताता है। तो जब कभी आप किसी भी आ, कोई आपने विचार किसी को दिया, कोई भविष्यवाणी आपने की, उसको चंद्र कुंडली से देखकर ही उसकी पुष्टि होगी, अदरवाइज ये अधूरा रह जाएगा। जैसे आपने देखा लग्न भाव से द्वितीय भाव बहुत स्ट्रांग आ रहा है, एसेट्स, तो क्या उसके संसार में लोग उसको बिल्कुल मानेंगे इसके पास अच्छा खासा धन, वैभव, एसेट्स है, लेकिन उसकी चंद्र कुंडली से भी इसकी पुष्टि जरूर कर लें। यानी चंद्रमा से दूसरा भाव अगर मजबूत अवस्था में नहीं है तो धन होने के बाद भी कभी उसको रियलाइज नहीं होगा या वो खुद बड़ा असंतुष्ट सा रहेगा।
क्लियर होगा? तो ये बात याद रखिएगा, लग्न कुंडली से जो बात हम समझते हैं वो संसार उसके बारे में वो इमेज लगाकर चलता है। और कई कई ऐसे लोग भी हैं, इस प्रकार की भाग्यशाली कुंडली भी होती कि लग्न कुंडली भी वही और चंद्र कुंडली भी वही। अगर ऐसा होता है तो ये अपने आप में ही एक बहुत बड़ा प्लस होता है। लेकिन दिक्कत यह है कि अगर चंद्रमा खराब यानी नीच का होकर बैठ जाता है, जैसे वृश्चिक राशि में अगर यहाँ चंद्रमा बैठ जाता है तो लग्न उसका वृश्चिक और राशि भी वृश्चिक, तो फिर इस कंडीशन में चंद्रमा क्योंकि नीच के होके बैठ गए हैं तो मन मस्तिष्क में एक प्रकार का आ, क्योंकि चंद्रमा मन का कारक है, काफ़ी ज़्यादा दयनीय स्थिति हो जाती है, तो फायदा भी नुकसान भी। क्लियर हो गया? अगर चंद्रमा यहाँ बैठता है, फायदा तब है जब वो सपोर्टिव हो, जैसे वृषभ लगन में चंद्रमा ही बैठ जाए लग्न में प्रथम भाव में, तो वृषभ लग्न हो जाएगा, वृषभ राशि हो जाएगी और वृषभ में चंद्रमा एक्सेल्ड कर जाता है, उच्च का हो जाता है, बहुत अच्छे फल देता है। मन मस्तिष्क एकदम व्यक्ति का शांत रहता है, आनंदित होता है। अब वृश्चिक राशि आपको पता है बड़ी इन्वेस्टिगेट, सस्पेंस पसंद करने वाली राशि है। अपने इनके मन में क्या चल रहा है जान पाना बड़ा बहुत कठिन होता है। चुपचाप रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। वृश्चिक वाले के क्रोध का अंदाज़ा लगा पाना संभव नहीं होता। ये एक ऐसी राशि है जो अपने आप में एक विरोध है। माने राशि का स्ट्रक्चर जो है वो जल तत्व प्रधान है और ब्राह्मण वर्ण है, लेकिन इसका जो लॉर्ड है वो अग्नि तत्व प्रधान है और क्षत्रिय वर्ण माना जाता है। तो ये ध्यान रखिए कि इसका छुपकर काम करने का तरीका, और अगर mangal बड़े प्रभावशाली हो तो इस प्रकार की पर्सनालिटी कहीं कोई गुप्तचर विभाग में कार्य करवाना हो तो बहुत अच्छे तरह से कार्य करते हैं। क्लियर? इनके मन मस्तिष्क में कोई ना कोई इस प्रकार की छुपे हुए रहस्यमय विद्याओं के लिए या कोई ना कोई इस प्रकार की पॉलिसी चलती रहती है, चलती रहती है। अब शनि यहाँ बैठे हैं। शनि मैंने आपको बताया, वैसे शनि इस राशि को एक्सप्लोर करना पसंद करता है, लेकिन कुछ पर्टिकुलर हाउसेज में इसको अच्छा फल देता देखा गया है, जैसे अष्टम भाव में, क्योंकि शनि अष्टम भाव के कारकत्व में माने जाते हैं। अब यहाँ पर ना तो शनि का कारकत्व है, और अगर हमारी बुद्धि में बैठ जाते हैं और अगर उसको ज़्यादा इन्वेस्टिगेट करते हैं तो उल्टा हमें टेंशन बहुत रहती है, हमेशा अनिद्रा का शिकार हो जाता है व्यक्ति, बहुत ज़्यादा विचार करता रहता है, क्योंकि शनि इस राशि के स्वामी को शत्रु मानते हैं। इस राशि का स्ट्रक्चर कुछ हद तक इसको अच्छा लगता है, लेकिन इसका इसको ज़्यादा ओपन करने का जो नज़रिया है, शनि बहुत मेहनती हैं, अभी इनको कारकत्व को कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा, क्योंकि पहले भाव के कारकत्व में सूर्य को माना जाता है और शनि तो सूर्य के शत्रु माने जाते हैं, तो कारकत्व का भी उल्टा सपोर्ट नहीं है, इसके अगेंस्ट जा रहा है। तो व्यक्ति की पर्सनैलिटी बहुत ज़्यादा कह सकते हैं छुपी हुई रहती है, गुप्त तरीके से कार्य करना इसको पसंद होता है और इस प्रकार के सीरियल वगैरह भी ये वही देखता है ज़्यादातर, जहाँ पर सस्पेंस, थ्रिल, ये ज़्यादा चीज़ें देखना व्यक्ति पसंद करता है। इस प्रकार की चीज़ें, गुप्त चीज़ों को इन्वेस्टिगेट करना इसको बहुत पसंद होता है। अब शनि यहाँ पर आपको लग रहा होगा सर क्या कोई पॉसिबिलिटी है, संभावना है कि शनि यहाँ अच्छे फल दे? बिल्कुल संभावना है। और इनफैक्ट किसी भी कुंडली में जब हम देखते हैं, अगर कोई प्लैनेट केंद्र और त्रिकोण या लाभ स्थान या धन भाव का स्वामी है तो वहाँ संभावना हमेशा रहती है, अगर वो धन योग या राजयोग बना देता है तो फिर उसकी आ, बुरी चीज़ जो है वो स्वतः कम हो जाती है। जहाँ तक बात विपरीत राजयोग की है तो वो प्लैनेट यहीं के होने चाहिए और इंटरचेंज करनी चाहिए, लेकिन विपरीत राजयोग का मतलब कभी भी राजयोग नहीं होता, याद रखिएगा। विपरीत राजयोग का मतलब होगा जीवन में कठिन परिस्थितियां आने पर वो व्यक्ति उन कठिन परिस्थितियों से उबरता है और बहुत ज़्यादा ऊंचाइयों को छू जाता है। लेकिन ये बात आपको समझने वाली है कि कठिन परिस्थितियों का सामना तो आपको विपरीत राजयोग में करना ही पड़ता है। राजयोग एक प्रकार से देखा जाए तो सबसे अच्छा इसलिए कहा जाता है क्योंकि जनरली ये जीवन में इजी गेन्स दिलाने वाले, अगर ये राजयोग एक पाँच नौ के मिलन से बनते हैं तो ये इजी होते हैं बहुत, माने पूर्व जन्म के अर्जित पुण्यों का फल देने के लिए आते हैं राजयोग, अगर वो इन हाउसेज के लॉर्ड के साथ बनते हैं या इन्हीं हाउसेज में बनते हैं। भाई जैसे बृहस्पति और शनि दोनों यहां बैठ जाएं, क्लियर हो गया। ऐसी बात नहीं कि यहां बैठेगा तो राजयोग नहीं बनेगा, लेकिन केंद्र हाउस या विष्णु हैं ज्यादा मेहनत, आपने देखा भी होगा ब्रह्मा विष्णु महेश में से सबसे कठिन या कठोर तपस्या मानी जाती है विष्णु की। विष्णु को इसलिए जल्दी कोई प्रसन्न करता नहीं है या कर नहीं पाता है, क्लियर हो गया, हार जाता है, उसको उस कठिन परीक्षा से गुजरना पड़ता है। तो ये विष्णु हाउसेस जो हैं जीवन में आपको वो माने अपने कुटुंब में सबसे ज़्यादा, कुटुंब छोड़िए आपके देश में सबसे ज़्यादा यशस्वी बना सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा मेहनत करवाएंगे। इसीलिए इन विष्णु हाउसेस को भरपूर सपोर्ट चाहिए। लक्ष्मी हाउसेस यानी एक पाँच नौ, आपको पता है पहला हाउस विष्णु हाउस भी कहा जाता है और लक्ष्मी हाउस भी कहा जाता है, जिसको आप लग्नेश या लग्न कहते हैं।
तो इस राजयोग की हम जो बात कर रहे थे, इसका स्वामी देखिए mangal है यहाँ का प्रथम भाव का, ये विष्णु हाउस इसका स्वामी शनि है। तो अगर ये दोनों एक दूसरे को एक्सचेंज कर लें तो ये राजयोग बन जाता है। क्लियर हो गया? आइदर यहाँ बैठ जाए तभी भी राजयोग बन जाएगा। mangal यहाँ बैठता है, शनि यहाँ बैठता है, तो mangal यहाँ आपको पता है उच्च का होकर बैठ जाता है मकर राशि में, तो राशि परिवर्तन से राजयोग बनेगा, क्योंकि इन्होंने शनि की लॉर्डशिप इन दोनों हाउसेस के पास भी है और mangal की लॉर्डशिप इसके पास, ये हाउस भी रखता है mangal और ये हाउस भी रखता है। आपको पता है वृश्चिक राशि वालों को भी छठे भाव का अशुभता का दोष नहीं लगता है। जैसे यहाँ mangal इसका स्वामी है तो mangal को हम अशुभ नहीं मानेंगे क्योंकि लग्नेश है। अब जैसे मेष लग्न हो गया और वृषभ में भी देखने में आता है, वृषभ नहीं तुला लग्न में, तुला लग्न में भी अष्टम और प्रथम भाव का स्वामी शुक्र हो जाता है, तो उनको लेकिन अष्टमेश का दोष नहीं माना जाता। इसी प्रकार से इनको षष्ठम का दोष, छठे भाव के स्वामी का दोष नहीं माना जाता। इनफैक्ट अगर mangal बहुत अच्छी अवस्था में है तो ये छठे भाव से ही कुछ ऐसे विषयों को शुद्ध कर देता है जो प्राय अच्छे नहीं माने जाते हैं। औषधियों का बहुत अच्छा ज्ञान, मेडिसिनल सर्जरी है, इस प्रकार की जीवन को बचाने वाले गुण व्यक्ति में आ जाते हैं। क्लियर हो गया? तो mangal और शनि के संयोग से ये राजयोग बन जाएगा। और राजयोग की अगर ऐसा होता है तो ना सिर्फ प्रथम भाव को इसका अच्छा फल मिलेगा, इस इन्वेस्टिगेशन, उनके इस नेचर को समाज में उल्टा एक यश मिलेगा। और अगर इस प्रकार के नेचर को सोसाइटी एक्सेप्ट कर लेती, मतलब आपने जो सोचा था वैसे प्रोफेशन भी पा लिया। क्लियर हो गया? तो ध्यान रखना है। फिर चतुर्थ भाव भी आप, यानी आपके एजुकेशनल इंटरेस्ट, आपके माता का सुख, आपके भवन का सुख, वाहन का सुख बढ़ जाएगा। तृतीय भाव आपका पराक्रम, मोटिवेशन बहुत बड़ा चढ़ा होगा। क्लियर हो गया? तो राजयोग अगर एक्टिव होता है तो इनका, इन हाउसेस का बल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। क्लियर हो गया? तो ये था प्रथम भाव में जब शनि यहाँ बैठते हैं तो किस प्रकार का फल देते हैं। अभी इसकी दृष्टियों की बात कर लेते हैं कि किस किस प्रकार की दृष्टियां शनि यहाँ लगाए बैठे हैं। तीन दृष्टियां होती हैं शनि की, तीन, सात, दस। तो यहाँ से गिनते हैं एक, दो, तीन। शनि अपने भाव में दृष्टि बनाए हुए हैं, इसको हम सर्कल कर देते हैं ताकि आप भूलिए ना। ये और ये दोनों हाउस किसके हैं? शनि के। तो शनि अपने भाव में दृष्टि बनाए बहुत बढ़िया है। यहाँ बैठकर व्यक्ति के पराक्रम को बढ़ाते हैं। इसके जो भी भाई बंधु होते हैं वो मोटिवेटेड होते हैं, उसके साथ मिलाकर चलते हैं। हालांकि गुस्सैल प्रवृत्ति उनमें होती है इनके भाई बंधुओं में, लेकिन क्योंकि शनि की दृष्टि अपने घर में पड़ रही है तो आप जातक के साथ मिलाकर चलते हैं। क्लियर हो गया? पराक्रम, इनिशिएटिव बड़े अच्छे होते हैं और बोलचाल अच्छा माना जाएगा लेकिन पोलाइट नहीं होता है वो। क्लियर हो गया। शनि का जो रौद्र रूप देखना है वो कहाँ दिखाई देता है? मकर राशि। बट फिर भी सोसाइटी इसको एक्सेप्ट करती है क्योंकि शनि अपने घर में देख रहा है। क्लियर हो गया। इसके बाद सप्तम दृष्टि से शनि मैरिज हाउस को देख रहे हैं, विवाह क्षेत्र को देख रहे हैं। जब विवाह क्षेत्र में शनि की दृष्टि पड़ती है, अगर शुक्र बली है तो विवाह हो जाएगा समय पर, अगर शुक्र बली नहीं है तो विवाह थोड़ा डिले करता है शनि। याद रखिएगा, रोकता है या नहीं होने देता है ऐसा नहीं है, डिले होगा, लेकिन आपका जो पार्टनर होगा सुंदर होगा, शुक्र का नंबर आ रहा है, और शनि के प्रभाव से कर्मठ भी होगा, थोड़ा सांवला हो सकता है लेकिन शुभ अंग, अंगों की संरचना सुडौल होगी क्योंकि ये हमारे कुटुंब को रिप्रेजेंट करता है काल पुरुष की कुंडली में दो नंबर। हाँ, शुक्र अगर बहुत बुरी तरह से कहीं पिटा हुआ है, सूर्य के साथ नीच का होकर मेष राशि में बैठ जाए तो फिर हालात नाजुक हो जाते हैं, फिर आ, पार्टनर को कोई ना कोई रक्त विकार होने की संभावना बन जाती है। अदरवाइज अगर शुक्र निर्दोष बैठा है तो सुंदर भी आपका पार्टनर बहुत होगा, और शनि की दृष्टि, अगर शनि भी बली हो जाता है, याद रखिएगा शनि हर बार रक्त को थोड़ा सा सांवला करता है ऐसा नहीं है। शनि अगर मजबूत अवस्था में राजयोग बना देते हैं तो गौर वर्ण भी देता है शनि। याद रखिएगा, जरूरी नहीं हर बार शनि कृष्ण वर्ण ही देगा, काला रंग ही देगा, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। और मुख्य रूप से तो यहाँ शुक्र का दबदबा है। एक्सटेंड तभी होगी मैरिज, याद रखिए, जब शुक्र कमजोर अवस्था में है। ठीक हो गया। उसके बाद दसवीं दृष्टि से शनि आपके कर्म क्षेत्र को देख रहे हैं। आपका कर्म क्षेत्र सूर्य की तरह एक शाही सा माहौल बनाकर रखते होंगे, बड़े कर, कर्म को लेकर बड़े मतलब सूर्य के प्रभाव यानी अथॉरिटेटिव हैं बहुत ज़्यादा, और हाथ में अच्छी पावर रहती है आपके। लेकिन शनि क्योंकि हैं तो सूर्य के शत्रु ही, तो कहीं ना कहीं ऑफिस के जो ग्रुप डी कर्मचारी हैं वो कहीं ना कहीं आपसे कम प्रसन्न रहते हैं या आपकी आज्ञा का उल्लंघन करते हैं, इस प्रकार की बात यहाँ दिखाई देती है। लेकिन क्योंकि आ, कर्म क्षेत्र का कारकत्व भी होता है तो आप मन लगाकर कार्य करते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। थोड़ा मन मुटाव जरूर रहता है, इसमें आपके बॉस और आप भी शामिल हैं और आपके नीचे वाले कर्मचारी भी शामिल हैं। अगर सूर्य बहुत मजबूत स्थिति में है तो मन मुटाव के बाद भी कभी आपके आ, कार्य में कोई कमी नहीं निकाल सकता है।
ठीक है, रहता है मनमुटाव, नहीं मानते, लेकिन आप कार्य करेंगे, लगन से करेंगे और उसको अपने गंतव्य तक लेकर जाएंगे, सूर्य मजबूत अवस्था में है तो। अब जैसे सूर्य वहां का स्वामी यहां बैठ जाए उच्च का होकर, तो ये हमें कहीं ना कहीं अथॉरिटेटिव अच्छे पद दिलाता है। फिर न्यायाधीश का पद कहीं ना कहीं अच्छे, क्योंकि ये कानूनी लड़ाई भी दिखाता है। क्लियर होगा। सूर्य मुख्य रूप से इसी चीज को रिप्रेजेंट करता है, अच्छी अथॉरिटेटिव पावर, मैजिस्ट्रेट, इस प्रकार की चीजें यहां से रिप्रेजेंट की जा सकती हैं। तो कुल मिला के शनि प्रथम भाव में राजयोग की दरकार है, नहीं तो माइंड बड़ा अपसेट सा रहता है। क्लियर हो गया। तो ये था शनि के प्रथम भाव में फल। आपको क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय श्री भगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य, नमस्कार।